हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ चावल की कचरी की रेसिपी शेयर करेंगे। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में हमने एक कटोरी चावल लिया है। दो तीन पानी से चावल को अच्छे से रगड़कर हम साफ़ कर लेते हैं। कचरी बनाने के लिए आप कोई भी चावल यूज़ कर सकते हैं। प्रेशर कुकर में धुले हुए चावलों को हम डाल देंगे। इसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च और दो गिलास तक हम पानी डाल देंगे। चावल को हम बहुत ही घुला हुआ सा बनाएँगे, इसलिए पानी का यूज़ यहाँ हमने ज़्यादा किया है। साथ में थोड़ा सा नमक हम डाल देते हैं और घी डाल देते हैं, जिससे जब चावल हमारा पके तो चावल का पानी प्रेशर कुकर से बाहर ना निकले। चलिए सबको हम मिक्स करके छः सीटी आने तक चावलों को कुक करेंगे। जब प्रेशर कुकर की सीटी निकल जाए तब आप कुकर का ढक्कन खोलिए और ये देखिए चावल हमारा बिल्कुल घुल चुका है। कचरी के लिए हमें ऐसा घुला हुआ ही चावल चाहिए। मैसर से हम चावल को अच्छे से मैश कर देते हैं। ये काम आप तभी करिएगा जब चावल हमारा थोड़ा सा गर्म हो, तभी चावल अच्छे से मैश होगा। ये देखिए हमने कचरी वाली मशीन ली है, उसमें कचरी का नीचे ब्लेड लगा दिया है। जो चावल हमने मैश किया था उसको हम मशीन में भर लेते हैं और इसको बंद कर देंगे। चलिए अब कच, कचरी बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पर एक पॉलीथीन हमने रख ली है। इसी तरह से घुमाते हुए हम गोल गोल कचरी बना लेते हैं। हमारी कचरी हमने बनाकर तैयार कर ली है। इसे हम धूप में एक दिन के लिए सूखने देंगे। अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो आप इसे पंखे की छाया में दो दिन तक सुखा लीजिए। ये देखिए कचरी हमारी बिल्कुल अच्छे से सूख चुकी है। इसे हम आपको तलकर भी दिखाते हैं। कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए हमने रख दिया है। जब तेल गरम हो जाए तब हम इसमें अपनी कचरी डालेंगे। और ये देखिए कितनी बढ़िया कचरी हमारी फूल कर ऊपर आ गई।
ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी सफ़ेद कचरी बनकर बिल्कुल तैयार है। इस बार आप होली पर कचरी ज़रूर बनाइएगा। चलिए तो इसे हम निकाल लेते हैं। इसी तरह से सारी कचरियों को हम तल लेंगे। इस बार आप होली पर चावल की कचरी बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती हैं ये। अगर आपको हमारी ये रेसिपी थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you.